नमस्कार, मैं आयुषी जोशी Achieve IAS द्वारा प्रस्तुत समसामयिकी विषयों पर आधारित इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करती हूँ। आज का हमारा विषय है योजनाएं। हाल ही में सरकार द्वारा जारी की गई कुछ नवीन योजनाएं तथा नवीनीकृत शब्दों के बारे में आज हम वर्णन से विस्तार से पढ़ेंगे। आइए बात करते हैं पहली योजना के बारे में। पहली योजना है mother and child tracking system MCTS। आइए देखते हैं क्या है ये योजना। गर्भवती महिलाओं को पूर्ण एवं गुणवत्तापूर्ण प्रसव पूर्व तथा प्रसव के पश्चात निगरानी, देखभाल एवं सेवाएं प्राप्त कराने के उद्देश्य से इस स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा mother and child tracking system की शुरुआत की गई है। यह एक नाम एवं वेब आधारित सुविधा है जो गर्भवती महिलाओं एवं उनके 5 वर्ष तक के बच्चे का नाम, पता, मोबाइल नंबर इत्यादि व्यक्तिगत सूचनाओं के आधार पर पहचान दर्ज करती है। यह ट्रैकिंग सुविधा द्वारा सुनिश्चित करता है कि बच्चों को सही समय पर टीकाकरण की पूरी श्रृंखला प्राप्त हो रही है या नहीं। इस तरह यह सुविधा मिशन इंद्रधनुष तथा जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम का पूरक भी है। ये दोनों आपको बता दें कि ये दोनों ही कार्यक्रम मिशन इंद्रधनुष तथा जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम मातृ एवं चाइल्ड केयर डेवलपमेंट के तहत आयोजित किए गए थे। इन दोनों ही तरह की सुविधाओं या कार्यक्रमों का पूरक है mother and child tracking system. आइए और देखते हैं इसके बारे में। Mother and child tracking system में लाभार्थी की सटीक जानकारी सुनिश्चित करने हेतु इसे आधार से जोड़ने की व्यवस्था की गई है। MCTS के डेटा आधार को ANM द्वारा मोबाइल फ़ोन के जरिए उन्नत बनाने के लिए अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विसेज के आधार पर एक प्रणाली शुरू की गई है। यह एक स्वपंजीयन हेतु वेब पोर्टल की भी आरंभ किए जाने की व्यवस्था करता है, जिससे कि लाभार्थी उनसे संबंधित ANC, PNC आदि विवरणों को देख सके। यह निर्धारित समय पर लाभार्थियों को SMS द्वारा संबंधित जानकारी देता है। आइए बात करते हैं अगली योजना के बारे में। अगली योजना है राष्ट्रीय आरोग्य निधि। इस योजना का प्रारंभ हमारे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा किया गया है।
जानलेवा रोगों से पीड़ित गरीबी रेखा से नीचे जीवन व्यापन करने वाले रोगियों को किसी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अथवा संस्था द्वारा या अन्य सरकारी अस्पतालों में चिकित्सकीय उपचार कराने के उद्देश्य से इस आयोग की स्थापना की गई है। यह निधि सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत पंजीकृत है। इसके लाभार्थी जानलेवा रोगों से पीड़ित गरीबी रेखा से नीचे अर्थात BPL below poverty line वाले जो लोग हैं वो जीवन व्यापन करने वाले मरीज होंगे। अब इस रैन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों को देखते हैं। सबसे पहली बात है कि यह वन टाइम ग्रांट के रूप में दिया जाएगा, अर्थात जो भी इस निधि के तहत या इस कार्यक्रम के तहत लाभ प्राप्त करना चाहेगा या सहायता प्राप्त करना चाहेगा तो उसे सिर्फ एक ही बार जीवन पर्यंत इसकी सुविधा प्राप्त हो पाएगी। राष्ट्रीय आरोग्य निधि में सहायता सीधे मरीज को प्रदान नहीं की जाएगी, बल्कि अस्पताल के अधीक्षक को दी जाएगी। ऐसा इसलिए होगा जिससे कि मरीज या कोई भी व्यक्ति उसका दुरुपयोग ना कर पाए। इस योजना का लाभ सरकारी अस्पतालों में इलाज करवाने पर ही प्राप्त होगा। आइए बात करते हैं इसके बारे में और भी जानते हैं। यह निधि 4 विंडो के माध्यम से संचालित होगी। पहला है रिवॉल्विंग फंड। रिवॉल्विंग फंड संपूर्ण भारत में 12 केंद्रीय सरकारी अस्पतालों अथवा संस्थाओं को में स्थापित किया जाएगा, जो ट्रीटमेंट के लिए 2 लाख तक वित्तीय सहायता प्रदान करेंगे। इसके अलावा 2 विंडोज होंगी जो स्टेट इलनेस असिस्टेंट फंड के तहत कार्य करेंगी। एक विंडो होगी जो health ministers cancer patient fund के तहत कार्य करेगी। मैं आपको बता दूं कि फोर्थ जो विंडो है health ministers cancer patient fund, ये विंडो डायरेक्ट हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर में आएगी, अर्थात health ministry directly cancer patients को इस फंड के तहत हेल्प करेंगे। आइए बात करते हैं अगली योजना के बारे में। अगली योजना है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, ये है वर्मी बायोडाइजेस्टर्स। वर्मी बायोडाइजेस्टर्स ग्रामीण आजीविका और जलवायु परिवर्तन रोकने के साथ साथ ग्रामीण भारत में जल प्रदूषण को खत्म करने के लिए एक तकनीकी नवाचार है। यह कृषि को लाभ का धंधा तथा जैविक बनाकर सतत और समावेशी विकास के लक्ष्य को भी प्राप्त करने में मददगार है। वर्मी बायोडाइजेस्टर उक्त सिद्धांत पर आधारित एक प्रौद्योगिकी घरों, गांवों, कृषि और पशुपालन से प्राप्त जैव अपघटनीय अपशिष्टों को जैविक खाद्यों एवं बायोगैस में परिवर्तित कर देता है। इसके द्वारा ग्रामीण भारत में जैव अपघटनीय अपशिष्टों का स्थायी एवं आर्थिक रूप से व्यवहार्य प्रबंधन कर जल प्रदूषण की समस्या से बचा जा सकता है। इसी के साथ वर्मी बायोडाइजेस्टर्स द्वारा सभी प्रकार के जैव अपघटनीय अपशिष्टों का पुनर्चक्रण कर रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग कम तथा शून्य किया जा सकता है, जिससे कि फसलों तथा खाद्य पदार्थों को कोई नुकसान ना हो। तो ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण मुद्दे जिन पर हमने चर्चा की है, जो सरकार द्वारा आयोजित किए गए हैं देश के विकास और उन्नति के लिए। इसी के साथ आज के इस कार्यक्रम को मैं यहीं समाप्त करती हूँ। जल्द ही आपके लिए एक नया कार्यक्रम लेकर आऊँगी। धन्यवाद।